2.0 के बाद रचनी कांथ कार्थिक सुपराच की फिल्म में नजर आएंगे फिल्म का नाम अभी तैं नहीं है लेकिन शूटिंग शुरूर हो चुकी है 2010 में एथिरन नाम की तमिल फिल्म रिलीस हुई थी उसे हिंदी अंग्रेजी भाशी और्डियंस ने रोबोर्ट के नाम से चाना था रचनी कांथ आईश्वरिया राइबाचन और डैनी ने इस फिल्म में मुख्य किरदार निभाए थी इस फिल्म में रचनी ने डबल रोल किया था साइंटिस्ट वसीगरण और उनका बनाया हुआ रोबोट चिट्टी इस फिल्म में खास तोर पर दिखाए गए थे फिल्म चिकेट खिड़की पर सबर्दस्थ हिट रही थी अब उसी फिल्म का सीकुल आ रहा है इस फिल्म का नाम है टू पॉइंट ओ एधिरन की सफलता के फॉरण बाद ही उसके सीकुल बनाने की बाते सामने आने लग गए थी 2011 में दूसरे पार्ट के प्री प्रोडक्शन का काम भी शुरू हो गया था रोबोट बनाने के बाद डारेक्टर शंकर ने हिंदी फिल्म थ्री इडियर्स का तमिल वीमेक नन बन और विक्रम स्टारर अक्शन शुलर आई बनाई थी इस दौरान उन्होंने तीन फिल्मों की कहानी भी लिखी थी जिसमें से एक रोबोट का सीकुल भी था पहले वो इस फिल्म को बनाने को लेकर शौर नहीं थे 2015 में लाइका प्रोडक्शन ने फिल्म से जुनने के बाद फिल्म पर काम करना शुरू कर दिया था 12 दिसमबर 2015 को रशनी कांत के एसेटवे जनम दिन के दिन पर फिल्म का ओफिशल अनाउंसमेंट हुआ था और 16 दिसमबर से चन्नई में फिल्म की शूटिंग शुरू हो गई जहां तक स्टाकास की बात है तो पिशली फिल्म से सिर्फ रशनी कांत को रिटेन किया गया है पिशली फिल्म में तो रशनी कांत ने हीरो और विलन दोनों का ही रोल किया था लेकिन बात नहीं बनी इसके बाद फिल्म के मेकर्स पहुच रे हॉलिवड अक्टर अर्नॉल के पास अर्नॉल ने फिल्म के लिए बहुत बड़ी रकम मांग ली जो टीम दे नहीं पा रही थी इसके बाद रितिक रोशन और नीन लितिन मुकेश का भी नाम इस फिल्म के लिए उचला लेकिन आखिरकार अक्षे कुमार को साइन कर लिया गया फिल्म की लीड हिरोईं होंगी एमी जैक्सिन एमी इससे बहले अक्षे कुमार के साथ सिंगिर्स बिलिंग में नजर आ चुकी है उनके अलावा फिल्म में आदल हुसैन और सुधाशु पांडे जैसे अक्टर्स भी दिखाई देंगे 2.0 में रशनीकांद एक बार फिर से जॉक्टर वसीकरन और चिट्टी का किरदार निभाते हुए रिखाई देंगे जबकि अक्षे एक दुष्ट साइन्टिस्ट और फिल्म के में विलन के रोल में होंगे इस किरदार का नाम होगा जॉक्टर रिचर्ड 2.0 की कहानी में इस बार चिट्टी और वसीकरन एक दूसरे से लड़ने की बज़े साथ मिलकर रिचर्ड से लड़ते हुए नजर आएंगे फिल्म के पोस्टर में अक्षे के लुप को देखते हुए लग रहा है कि रिचर्ड खुद एक ऐसा रोबोट है या उसमें एक ऐसा रोबोट बनाया है जिसमें इनसान और पक्षी दोनों के गुण है यानि वो उड़ भी सकेगा ये महज एक अचकल और अंदाजा भर है रजनीकान का कट इतना उचा है कि कोई भी नाम उनके सामने छोटा लगने लगता है अक्षेकुमार पहली बार किसी तमिल फिल्म और रजनीकान के साथ काम कर रहे है वो खुद हिंडी फिल्मों के सुपरस्टार है इतने सब के बावजूद सेट पर रजनीकान को देखकर उनका फैन जाग जाता था अक्षेक ने एक किस्सा बताया था कि रशनीकांट जो करते हैं वो कैसे सबसे अलग होता है उन्होंने बताया कि शूटिंग के दोरान सेट पर रशनीकांट अपने पैंट से धूल ज़ाड रहे थे उनको ऐसा करते देख आसपास में मौजूद लोग एकटा होकर देखने लगे उन्हें रशनीकांट का वो करना भी काफी स्टाइलिश लग रहा था ऐसे फॉलोईंग है उस आदमी की वही फिल्म पिछले काफी समय से बन रही है फिल्म के बहुत सारे टेंप्ररी ग्राफिक्स वाले सीन्स पर लगातार काम चल रहा था ऐसे में ही फिल्म का एक 44 सेकंड का टीजर लीक हो गया कुछ ही घंटों में ये वीडियो चन्द इंटरनेट पर आ गया था रपोर्ट की तरह इस फिल्म में भी एयार रहमान का ही म्यूजिक होगा एयार रहमान ने अपने इंजव्यू में बताया कि वो इस फिल्म के लिए जो कुछ भी बना रहे हैं वो डाइरेक्टर शंकर को पसंद ही नहीं आ रहा है ये उनके लिए सबसे मुश्किल फिल्म है लेकिन वो इसमें जोर शोर से लगे हुए है वहीं 2.0 एशिया की सबसे महंगी फिल्म बताई चा रही है शुरुआत में फिल्म का बजट 400 करोड रुपे तै किया गया था लेकिन फिल्म के डाइरेक्टर शंकर फाइनल कंप्यूटर ग्राफिक्स से खुश नहीं थे इसलिए फिल्म के वी एफेक्स पर दोबारा काम करने के लिए 60 करोड रुपे और लग गए थे तो दोस्तों क्या आपको भी फिल्म 2.0 का बेस सब्री से इंतसार है और इसकान में आप किसको सबसे ज़्यादा देखना पसंद करेंगी रश्नी कांत को या फिर अक्षे कुमार को आपकी राय कामन बॉक्स में ज़लू बताए वालिवूट से जड़ी और जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें